दोस्तों, यदि आपके पास भी इस तरह का छोटा वाला सिलेंडर है तो आप लोगों ने देखा होगा कि ज़्यादा दिनों तक इस सिलेंडर का प्रयोग करते करते कभी-कभी ऐसा होता है कि इस सिलेंडर में यहाँ ऊपर से आग ना जल के यहाँ नीचे में आग जलने लगता है, यानी ये सिलेंडर यहाँ बर्नर के नीचे से लीक करने लगता है। तो यदि आपका भी छोटा वाला सिलेंडर है और आपका ये छोटा वाला सिलेंडर लीक करता है, यानी बर्नर के ऊपर आग ना जलकर बर्नर के नीचे से आग जलता है, या फिर हो सकता है कि बर्नर के ऊपर भी थोड़ा-थोड़ा आग जले और बर्नर के नीचे में यहाँ होल में भी थोड़ा-थोड़ा आग जले, तो इसे कैसे ठीक करना है आज की इस video में मैं आप लोगों को इसी के बारे में बताऊंगा। और इसे ठीक करने के लिए मात्र आपको एक रुपये खर्च करना पड़ेगा, यानी मात्र एक रुपये में आप अपने इस छोटे वाले गैस सिलेंडर के leakage को ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस गैस सिलेंडर के इस चूल्हे को खोल लेते हैं। इसे आप गौर से देखेंगे तो यहाँ देखिए एक रबर का वाशर लगा हुआ है और ये रबर का वाशर पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, यानी इस गैस चूल्हे का ज़्यादा दिनों तक प्रयोग करते करते ये रबर जो है ख़राब हो जाती है। ये जो रबर का वाशर है पूरी तरह से ख़राब हो गया है, एकदम बिल्कुल सड़ गया है। मैं आप लोगों को इसे निकाल कर दिखाता हूँ। इस वाशर को निकालने के लिए आपको क्या करना है, कोई भी एक नुकीली चीज़ ले लेना है, चाहे आपके घर में सेफ्टी पिन हो या फिर कोई सुई हो, उससे आप इस वाशर को निकाल सकते हैं। देखिए, जैसे ही मैंने इस वाशर को निकालने की कोशिश किया तो ये वाशर टूट गया, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। ये वाशर अगर ठीक होता तो ये वाशर आराम से निकल जाता, लेकिन देखिए ये बीच से ही टूट गया है। दरअसल क्या है कि इस गैस सिलेंडर को मैंने लगभग छः महीने तक ऐसे ही रखा हुआ था, इसका काम नहीं था। जब मुझे इस गैस चूल्हे का काम आया तो मैंने इसको ऑन किया तो नीचे से leakage कर रहा था। तभी मैं समझ गया था कि इस गैस चूल्हे का ये जो रबर का वाशर होता है ये ख़राब हो चुका है। दरअसल ज़्यादा दिनों तक यूज़ करते करते या फिर रखा हुआ है तब भी ये रबर का वाशर पूरी तरह से सड़ जाता है, यानी ख़राब हो जाता है। तो इस तरह से जगह जगह से टूट जाता है। तो अभी हम क्या करेंगे कि मार्केट जाएंगे और जहाँ पे गैस चूल्हा रिपेयर होता है वहाँ से एक रबर का वाशर ले आएंगे और सेम इसी नाप का ले आएंगे। और ये वाशर जो है मात्र एक रुपये का आता है। मैं तो यही कहूँगा कि आप एक दो वाशर एक्स्ट्रा लेकर रख लीजिए। जब भी आपका गैस चूल्हा leakage करे तो पुराने वाले वाशर को निकाल कर नया वाशर लगा दीजिए, तो ये ठीक हो जाएगा। मैं मार्केट से एक नया वाशर लेकर आ गया हूँ। इसी वाशर को मुझे इस छोटे वाले गैस चूल्हा में लगा देना है और इसे लगाना बिल्कुल आसान है। इसे आप इस तरीके से लगाकर देखिए, इस तरीके से लगाकर और थोड़ा-थोड़ा प्रेस करते जाइए तो ये लग जाएगा। देखिए ये लग गया।
ज़्यादा आपको परिश्रम इसमें नहीं करना है, हल्का सा नाखून से दाब दीजिए, ये अच्छे प्रकार से बैठ जाएगा। अगर नहीं बैठता है तो कोई इस तरीके का लकड़ी या फिर कोई पेचकस ले लीजिए और इसे जो है इस तरीके से बैठा दीजिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने वाशर को सही प्रकार से बैठा दिया है। अब ये गैस जो यहाँ से लीक कर रहा था अभी लीक नहीं करेगा। एक बात और कि यदि वाशर कट गया है यानी वाशर ख़राब हो गया है तो यहाँ से leakage करेगा, लेकिन मान लीजिए ये वाशर आपका ठीक है फिर भी थोड़ा-थोड़ा गैस यहाँ से भी जलता है और कभी-कभी थोड़ा-थोड़ा गैस इधर से भी जलने लगता है। ये जो यहाँ पर छोटा छेद है इसमें से भी जलने लगता है। तो इसे ठीक करने के लिए आप क्या करना है, इसे आपको पूरी तरह से खोल लेना है। यहाँ से देखिए ये खुल जाता है। मैं आप लोगों को खोल के दिखाता हूँ। देखिए कोई प्लास लेंगे और इसे इस तरह से खोल देंगे। ये देखिए, ये देखिए खुल गया। तो होता यह है कि इसके अंदर में जंग लगने की वजह से जब जंग लगकर ये झड़ता है तो यहाँ पर आकर ये लगा होता है, तो यहीं पे आके वो जंग जो है फंस जाता है। उसके वजह से इसका गैस जो है पूरा गैस इस जाली में ना आकर कुछ गैस थोड़ा बहुत इधर से निकलने लगता है। इसी की वजह से थोड़ा-थोड़ा गैस इधर भी जलेगा और थोड़ा-थोड़ा गैस इधर भी जलेगा। तो आप क्या करना है, इसे इस तरीके से खोल लेना है और उसके बाद कोई एक पेचकस लेना है और इसमें ऐसे से डालकर अच्छे से हिला देना है और हिलाने के बाद ऐसे इस तरीके से झाड़ देना है। जब झाड़ देंगे तो इसके अंदर जो भी जंग होगा वो निकल जाएगा। उसके बाद आपका ये gas chulha ठीक हो जाएगा। बस यही दो रीज़न है जिसकी वजह से आपका ये छोटा वाला gas chulha यहाँ ऊपर से न जलकर नीचे से जलने लगता है, यानी ये लीक करने लगता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस चूल्हे को नीचे रख देते हैं और ये नोजल वाला हिस्सा है इसी को पहले हम इस गैस चूल्हे पे टाइट कर लेते हैं। इस नोजल को क्या करना है, इस तरीके से इसमें लगाना है और आपको अच्छे से टाइट कर देना है, बिल्कुल एकदम टाइट, ताकि थोड़ा सा भी इसमें लीक ना हो। अब देखिए हमने इसे टाइट कर दिया है। सही से टाइट करने के लिए आपको क्या करना है, एक प्लास लेना है और प्लास से इसे थोड़ा सा ऐसे टाइट करके घुमा देना है ताकि बिल्कुल टाइट हो जाए। अब हम क्या करेंगे, इस ऊपर वाले चूल्हे को भी इसमें टाइट कर देते हैं। और इस चूल्हे को लगाने के लिए क्या करना है, ये जो नोजल है, नोजल के ऊपर इस होल को रखना है और इसे इस तरीके से टाइट कर देना है। बिल्कुल आसानी से लग जाता है। ऐसे घुमा दीजिए, लग जाएगा। बस देखिए लग गया। अभी हमारा gas chulha सही हो गया है, यानी हमने इसके leakage को ठीक कर दिया है। अब चलिए हम चेक कर लेते हैं कि ये सही प्रकार से जल रहा है कि नहीं।
देखिए कितना अच्छा से जल रहा है। और यदि मैं लाइटर को इसके नीचे में यहाँ करता हूँ तो देखिए इसमें से आग नहीं जल रहा है। जबकि पहले क्या हो रहा था कि ऊपर गैस न जलकर नीचे लाइटर लगाने से इस गैस चूल्हे के नीचे में ही आग जलने लगता था। तो यही समस्या था इस गैस चूल्हे में, जिसे हमने मात्र एक रुपये में ठीक कर दिया है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग भी अपने इस छोटे वाले गैस चूल्हे के leakage को मात्र एक रुपये में रिपेयर कर सकते हैं, यानी ठीक कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।